टोक्यो पैरालंपिक से एक बार फिर से भारत अपना परचम लहरा के आया है और एक नहीं कई मेडल साथ में लेके आ रहा है। लगातार मेडल भारत को मिल रही है, उन, उसके खाते में जा रही है। हमारे साथ शरद हैं, बिहार से हैं, पैरालंपिक में ब्रॉन्ज हाई जंप में आपने जीता है। सबसे पहले वो सुखद एहसास से हम इस बातचीत की शुरुआत करेंगे। उस वक्त कैसा लगा था? अनएक्सपेक्टेड, अनप्रिडिक्टेबल?
उस वक्त की बात नहीं है, ये अनसर्टेनिटी हमारे लाइफ में तो 2019 से ही आया जब से कोविड सिचुएशन स्टार्ट हुए एथलीट्स के लाइफ में। तो हम लोग को ये तक पता नहीं था कि हम लोग टोक्यो जा पाएंगे या गेम्स होंगे या नहीं होंगे।
हम्म।
तो अनसर्टेनिटी तो राइट फ्रॉम द स्टार्ट ही थी। और वर्स्ट सिचुएशन ये था कि चाहे एथलीट को ये पता था कि हम लोग तैयारी कर रहे हैं, बस अंधे में कि चलो कर रहे हैं हम लोग, पता नहीं किस लिए कर रहे हैं।
जी। हम्म।
तो लकीली जापान ने, हैट्स ऑफ कि जापान ने ये गेम्स किए। और जाने से पहले जो हम लोग को 14 डेज़ का प्रोटोकॉल फॉलो करना पड़ता है, डेली कोविड टेस्ट देने पड़ते थे। और लगता था कि पता है क्या, अगर हमारा तैयारी सही है और इसमें बस कोविड किसी को भी पॉजिटिव हो सकते थे, ये बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी थी।
हम्म।
तो बगैर जैसे मैं जापान लैंड किया, पहले बोला कि thank you कि ये जापान ने कर दिया ये काम, जो बहुत ही बड़ी चीज़ है।
हम्म।
और लोग अनएक्सपेक्टेड थे कि ये होने वाली है, तो वहाँ से ही अनएक्सपेक्टेशंस शुरू हुआ था।
हम्म। शुरू हुआ।
बेसिकली जब जब हम लोग ग्राउंड गए तब देखे बहुत ही अच्छा था एक्चुअली। उनका जो स्ट्रक्चर्स है, इंफ्रास्ट्रक्चर्स है, बहुत ही बहुत ही अच्छे थे।
हम्म।
और इससे हम लोग एथलीट काफ़ी प्रभावित हुए कि पता है क्या, सब कोई अच्छे परफॉर्मेंस करने वाले हैं, रिकॉर्ड तोड़ने वाले हैं।
हम्म।
और मेरे साथ भी यही उम्मीद के साथ गया था मैं, लेकिन जो इंजरी हो गया मुझे एक दिन पहले, ऐसा लगा कि अब पार्टिसिपेशन भी मुश्किल है।
हम्म। अच्छा।
और उसके बाद मैंने पार्टिसिपेशन के बाद मुझे ब्रॉन्ज मेडल आया है। I think I consider it gold, मैं इसको गोल्ड ही कंसिडर करूँगा, क्योंकि मेरा कोच यही बोलता है कि यहाँ पे सब लोग ये ब्रॉन्ज समझ रहे होंगे, लेकिन हमें पता है कि ये एक्चुअली गोल्ड है हमारे लिए।
hmm. बिल्कुल। इंजरी के बाद पार्टिसिपेट करना बहुत ज़्यादा आपको स्ट्रेंथ लगा होगा, बहुत ज़्यादा डिटर्मिनेशन पावर आपने खुद को दिया।
इंजरी के बाद नहीं, इंजरी के साथ ही जंप करना पड़ा, वो बहुत डेंजरस चीज़ है। मैंने एक्चुअली अभी भी मैं इंजर्ड ही हूँ और मैं वॉकिंग में और भी इशू, मेरे नीज लॉक हो रहे हैं, अभी भी आवाज़ कर रहे हैं, जैसे कि कुछ इशू उसमें स्टक है जो मुझे शायद अभी उसको एड्रेस करने पड़ेगी।
ओके। हम्म। हम्म।
और इसके बावजूद भी मैंने छः जंप्स किए। ये पता नहीं मैं नहीं जंप कर रहा था, क्योंकि मैं जब जानता हूँ कि मैं हाई जंप करता हूँ तो मैं पूरा कंट्रोल करता हूँ, मैं पूरे बार को कंट्रोल करता हूँ, मैं बॉडी को कंट्रोल करता हूँ। लेकिन ये पहली बार हुआ कि मुझे पता नहीं कि कैसे ये जंप्स हुए।
ओके।
मेरे बॉडी पे मैं नहीं था, शायद कुछ और ही चल रहा था, maybe something was helping me.
अच्छा।
और मैं ऑटोमेटिकली जंप्स कर पा रहा था।
ओके।
मैं ये श्योर था कि मैं कहीं मेडल में नहीं आने वाला हूँ।
अच्छा।
लेकिन बाय गॉड्स गॉड्स ग्रेस था कि शायद गॉड ने देखा कि मैं पाँच साल से इतना मेहनत कर रहा हूँ, बाकी देश में यूक्रेन में रह रहा हूँ, माइनस थर्टी में रह रहा हूँ, ट्रेनिंग कर रहा हूँ, अकेले रह रहा हूँ, इंग्लिश वहाँ बातें नहीं करते हैं और बाकी कोई दोस्त यारी कुछ नहीं वहाँ पे, बस ट्रेनिंग और घर वापस आके सोना, यही चल रहा था पिछले पाँच साल से।
और शायद इसी का मुझे ये नतीजा मिला, बेनिफिट मिला।
बेनिफिट मिला। आप बिहार में मुजफ्फरपुर के स्कूलिंग, कॉलेजेस और फिर ट्रेनिंग के लिए आप बाहर गए।
हाँ, मैं बिहार से, मैं बॉर्न बिहार में हूँ।
हम्म।
मैं बॉटअप भी मतलब कि कुछ टाइम के लिए बिहार में था, फिर उसके बाद मैं एजुकेशन के लिए दार्जिलिंग सेंट पॉल्स स्कूल में गया था।
ओके।
फिर मेरा ग्रेजुएशन के लिए किरोड़ीमल और J N U जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी दिल्ली में पढ़ाई किया हूँ।
हम्म।
फिर ट्रेनिंग मैं यूक्रेन में पाँच साल से किया हूँ।
अच्छा, आप जेएनयू पास आउट हैं, क्या पढ़ाई की आपने?
हाँ, मैंने एम ए इंटरनेशनल रिलेशंस किया है।
अच्छा, तो जेएनयू से जब आप मास्टर्स कर रहे थे, वो भी आईआर में जो सबसे ज़्यादा फेमस है, फिर आपको पॉलिटिक्स में या इंटरनेशनल रिलेशनशिप मैनेजमेंट में दिलचस्पी के जगह पे वहाँ से स्पोर्ट्स के लिए आप बाहर चले गए, और किस देश में क्या ट्रेनिंग आपने ली?
देखिए, दो चीज़ें हैं, एक आदमी का मेंटल फिटनेस और एक फिज़िकल फिटनेस।
हम्म। ओके।
मेरा मेंटल अचीवमेंट्स और मेरा माइंडसेट, एजुकेशन माइंडसेट, लाइकिंग्स है एजुकेशन पॉलिटिकल साइंस में है।
हम्म।
एक्चुअली मुझे ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट बहुत ही पसंद है, तो मैं ये अपने शौक़ के लिए करता हूँ, Just out of curiosity और नॉलेज के लिए करता हूँ।
अच्छा। okay. हम्म।
मुझे उतना ही मज़ा आता है इसमें, इस सब्जेक्ट में, जितना मुझे स्पोर्ट्स में आता है। स्पोर्ट्स is physically fit रखने के लिए करता था, और आज दोनों चीज़ मैं करता हूँ।
हम्म।
मेरे पास एजुकेशन है जो मुझे बहुत अच्छे सब्जेक्ट में जो मुझे पसंद है, और बिल्कुल मैं हाई जंप में अच्छा किया हूँ, तो I like the blend of it, वो दोनों का ब्लेंड बहुत।
नहीं, तो मैं ये जानना चाह रही थी, आपने एमए कर लिया आईआर से, इंटरनेशनल रिलेशन से, फिर आपकी दिलचस्पी आ रही है स्पोर्ट्स में या बचपन से ही हाई जंप के लिए दिलचस्पी आपकी थी?
हाँ। नहीं, <laughs> मैं स्पोर्ट्स पिछले सत्रह सालों से कर रहा हूँ। मैं जब बारह साल का था तब से मैं हाई जंप कर रहा हूँ।
अच्छा। ओके।
मेरा भाई एक हाई जंपर था, सेंट पॉल स्कूल में उसके सारे रिकॉर्ड्स थे, मैंने सारे रिकॉर्ड मैंने ही तोड़े भाई के।
हम्म।
हाँ वो, हाँ, sibling rivalry is always very healthy.
अच्छा, तो वहीं से कंपटीशन शुरू हुआ।
मैं एक किताब पढ़ रहा था कि how an athlete performs well by Matthew Syed में, तो उसमें ये कहता है ना कि a sibling rivalry is one reason why an athlete will always excel.
हाँ। okay. वाह।
कोई भी एथलीट अगर दुनिया में बड़े बड़े नाम देखते हैं ना, तो आपको पता चलेगा कि जिन दो भाई बहन में आपस में गेम कर रहे हैं ना, तो उनमें से एक ज़रूर वर्ल्ड क्लास एथलीट बनेगा।
हम्म। हम्म। ओके।
तो ये चीज़ हमारे, मेरे I don't know unfortunate, देखिए हमारे, मेरे पेरेंट्स तो एजुकेटेड नहीं है, लेकिन ultimately they send us to best institution पढ़ाई के लिए, और एक तरह से there is somebody guiding in, I don't know कैसे, कुछ गाइडेंस है हमारे लाइफ में कि हम लोग we are the right place doing the right thing at the right time.
हम्म। हम्म। अच्छा।
Basically यही हमारे साथ चल रहा है। तो स्पोर्ट्स में भी भैया आगे था तो मैं वहाँ चला गया, स्पोर्ट्स आ गए। धीरे धीरे एजुकेशन में मेरी बहन अभी U B P S C exams crack की है, वो अभी सी ओ बनी है, तो काफ़ी अच्छा सिचुएशन है।
ओके।
देखिए, जो माँ बाप ने परिश्रम किया हमारे लिए, जो मेहनत किया कि बच्चों को पढ़ाए, खुद नहीं पढ़ पाए, अच्छे से नहीं रह पाए, बच्चों को सब चीज़ दिया, आज उनके लिए वो बेनिफिट मिलेगी।
हम्म। तो मतलब घर में पढ़ाई का भी माहौल था बचपन से और खेलकूद का भी माहौल था।
हाँ बिल्कुल, मेरा भाई एडवोकेट है, मैं वो यूपीएससी का तैयारी कर रहा था पहले से, और मेरी बहन भी यूपीएससी का अब तैयारी कर रही है, चाहे वो यूपीएससी क्रैक कर दी है फिर भी वो यूपीएससी का तैयारी कर रही है।
अच्छा।
मेरा भी मेन होप है कि मैं यूपीएससी के लिए बैठूं, क्योंकि इतना पढ़ाई करने के बाद मैं अपने आप को कम्पीट करना चाहता हूँ, ये प्रूव नहीं करना चाहता कि मैं ये बन सकता हूँ।
अच्छा।
मैं ये बताना चाहता हूँ कि I want to test myself कि मेरा एजुकेशन स्किल्स कितना है।
अच्छा, हम स्पोर्ट्स से पढ़ाई की ओर ज़्यादा जा रहे हैं, हम वापस स्पोर्ट्स पे आते हैं।
<laughs>
अ, जब आप ब्रॉन्ज जीत के इंडिया आए तो जो हैप्पीनेस जो लोगों की तरफ से आपको मिल रहा था प्यार, उसको देख के कैसा लगा? और जब यहाँ से आप, बेशक आप बिहार भी जाएंगे तो वहाँ के लोगों से क्या उम्मीदें और क्या चाहत रहेगी?
मैं ये उम्मीद, चाहे वो मेरे से मिलने आए या ना आए, मैं यही उम्मीद करता हूँ कि सारे लोग अपने बच्चों को ज़रूर प्रमोट करें स्पोर्ट्स में, क्योंकि वो दो चीज़ें के लिए, एक देखिए माइंड सेटअप स्पोर्ट्स से ना बहुत अच्छा हो जाता है, आप रिलैक्स रहते हो, हेल्थी भी रहते हो, फिट रहते हो।
हम्म, हम्म।
देखिए स्पोर्ट्स का मतलब ही क्या था बेसिकली, वही सारे गवर्नमेंट या पॉलिसीज़ क्यों बनाते हैं, क्योंकि ये चाहते हैं कि इरेडिकेशन ऑफ हेल्थ इंश्योरेंस ख़त्म हो जाए, जो इतने हेल्थ पे पैसे लोग बर्बाद करते हैं उसको ख़त्म किया जाए, जहाँ पे बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर जाए।
हम्म, हम्म।
तो स्पोर्ट्स के उसके टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट में ही लोग इसका क्योर ले सकते हैं।
बिल्कुल।
तो गवर्नमेंट एक्चुअली स्पोर्ट्स का मेन यही एजेंडा होता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो इस चीज़ में मैं बोलना चाहता हूँ कि सारे लोग देखिए ये हेल्थ पे ज़्यादा ध्यान दें। देखिए कोविड सिचुएशन कितने लोगों को ज़्यादा परेशान किया जो अनहेल्दी हैं, जो अंडरलाइन डिजीज है उनके पास।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो इस चीज़ को हम लोग को अब समझना पड़ेगा कि हेल्थ बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
हम्म। इम्पोर्टेंट है। इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट मिल रहा है आप लोग को, बाकायदा इनकरेजमेंट मिल रहा है। आप टोक्यो गए, टोक्यो से आए, यहाँ भी आप रुके हुए हैं, अच्छे जगह रुके हुए हैं। अ, क्या प्रधानमंत्री से आप लोग की बात है? क्या आप लोगों के पास इनविटेशन भी आया है? पीएम से कोई मुलाकात है या स्पोर्ट्स मिनिस्टर से मुलाकात है?
प्राइम मिनिस्टर सर से तो मेरा बहुत बार बात हुआ है। जब मैं यूक्रेन में था तो वो मुझे वीडियो कॉन्फ्रेंस पे भी बात किए थे कि आप कैसे हो, ट्रेनिंग कर रहे हो, सब चीज़ कुछ आवश्यकता है तो नहीं है।
अच्छा।
और उनकी टीम हमेशा पीएमओ से मुझे कॉल करते रहते कि आपको कुछ चाहिए तो बता दीजिएगा।
अच्छा।
मतलब कि इतना इम्पोर्टेंस किसी एथलीट को दिया जाता मैंने कभी नहीं देखा। और जब कोविड सिचुएशन हुआ, आ, मैं, मैं था, विराट कोहली थे, सचिन तेंदुलकर था, आ, थे, सौरव गांगुली, पीवी सिंधु, हम लोग पांच एथलीट्स को प्रधानमंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंस पे बात किया लाइव और बोला कि, कि आप लोग क्या व्यवस्था चाहते हैं एज एन एथलीट जो हम लोग सिचुएशन को हैंडल करें।
हाँ, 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 हाँ। जी।
और सब लोगों ने अपनी बातें रखी और लोगों से एक एक मिनट बात हुआ। उस टाइम भी मेरे से पंद्रह मिनट तक प्रधानमंत्री बात करते रह गए, बताते कि, और मैं उनको थोड़ा अपना थॉट्स दिया और सब, और वो काफ़ी से इम्प्रेस्ड हुए।
हम्म, हम्म।
उसके बाद उनकी टीम और पीएमओ से मेरे साथ हमेशा कांटेक्ट में रहे हैं, टच में रहे हैं।
टच में रहा है। अच्छा।
अगर तो ये सब चीज़ें हैं जो बहुत ही इंस्पायर करती है। पहले एथलीट्स आते थे, अपने पैसे पे जाते थे कंपटीशन करने।
हम्म हम्म हम्म
आज ऐसा है कि गवर्नमेंट आपके साथ में है, जहाँ पे भी जाते हैं वो आपका हर चीज़ कर देते हैं, चाहे आपका पासपोर्ट, वीज़ा, मनी, एंट्री वगैरह सब गवर्नमेंट कर रही है। प्राइम मिनिस्टर जाने सेंड ऑफ से पहले सारे एथलीट से बात कर रहे हैं, उनके परिवार से बात कर रहे हैं, और फिर उसके बाद जब मेडल जीत रहे तो उनसे बात कर रहे हैं, फ़ोन पे पर्सनली बात बधाई दे रहे हैं।
हम्म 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 हम्म। बधाई मिल गया पीएम से आपको?
हाँ, फिर बहुत अच्छे से बात, बाकी लोगों से एक एक मिनट बात की, मेरे से फिर काफ़ी दस पंद्रह मिनट बात की। हम लोग गीता वगैरह की बात बात करने लग गए, या फिर मेरे भाई के बारे में बात करने लग गए, हेल्थ के बारे में बात करने लग गए।
अच्छा। ओके।
और मैंने उनको बोला कि सर मैं एक्चुअली मेरे लिए मेडल्स और फेलिसिटेशन मेरे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है।
Okay.
The idea of meeting you all the time being to show कि आप हमें रिकग्नाइज कर रहे हैं, मैं उसके लिए परफॉर्म करता हूँ सर। मैंने ये तक बात बोल,
अच्छा, म- मन में ये फीलिंग रहती होगी ये गेम ये वाला राउंड क्लियर करने के बाद फिर पीएम साहब हो सकता है कॉल करेंगे।
यही मैं एक्चुअली इसीलिए ही आगे करता हूँ बात। मैं एक्चुअली मेरा मेन इंटेंशन ही ये है कि मैं कुछ ऐसा कर जाऊँ कि हमेशा सर मुझे फ़ोन करे या रिकग्नाइज़ करे।
अच्छा।
मैं अपने देखिए पैरा एथलीट्स, हम लोग एथलीट्स क्या चाहते हैं कि हमें रिकग्निशन मिले, हमें इंस्पायर किया जाए, मतलब कि हमें जो ड्यू है वो दिया जाए।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
और प्रधानमंत्री सर ये कर रहे हैं, सारे एथलीट को उनका ड्यू दे रहे हैं एंड ये मोटिवेट कर रहा है। पता है इसके कारण कितने एथलीट बहुत प्रोफेशनल हो गए कि पता है कि सब ऐसी चीज़ें हम करेंगे, अच्छे स्टाइल से करेंगे, बहुत सीरियस होके करेंगे। हमारे पास sports authority of India top schemes वगैरह हैं, तो एथलीट को प्रोफेशनल बना रहा है।
हम्म हम्म। ओके।
ये जो बाकी लोग जो मुझे पता है कि सबको को टॉप्स में नहीं डाल सकते, ऑफ कोर्स आपको सर्टेन परफॉर्मेंस देना पड़ता है तब आप टॉप्स में डालते हैं।
हम्म।
और जब उसके बाद आने के बाद एथलीट्स फ्री हो जाते हैं, जो फाइनेंशियल स्ट्रेन होता है वो आउट हो जाता है, जो मेंटल स्ट्रेन होता है वो आउट हो जाता है, क्योंकि ये लोग हैंडल करते हैं, क्योंकि athletes most of them are not educated और अच्छे एजुकेशन से नहीं, वो लोग अपने एक्टिविटीज़ को खुद मैनेज नहीं कर सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसके साथ एक फाउंडेशन है, जो ये ऑर्गेनाइजेशंस है जो आपको बैक कर रहे हैं और आपको सपोर्ट में कर रहे हैं और वो आपके काम कर रहे हैं।
ये तो आपने नेशनल लेवल की बात की, अब हम बिहार पे आते हैं। अ, मेरे ख्याल से जब से आप ब्रॉन्ज जीते हैं तब से बिहार एक बार फिर से स्पोर्ट्स में जाना जा, जाना जा रहा है। इसके पहले बिहार पॉलिटिक्स के लिए ही सिर्फ जाना जाता था। बिहार गवर्नमेंट से कोई दरखास्त आपकी, या फिर आपको ऐसा लगता है बिहार में स्पोर्ट्स में बहुत सुधार की ज़रूरत है और बहुत संभावना है, पास का आपका राज्य है झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, वहाँ स्पोर्ट्स को जिस तरीके से इनकरेज किया जाता है, कहीं ना कहीं बिहार लैक करता है उसमें।
मैं ये लैकिंग जो है मैं गवर्नमेंट पे पर्टिकुलरली फर्स्ट ब्लेम नहीं कर सकता हूँ, ये एथलीट्स पे भी होता है कि पता है most of the athletes are कि मुझे ये चाहिए, वो चाहिए, ये सब चाहिए, सब कुछ चाहिए, तब मैं ये परफॉर्मेंस दूंगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
नहीं, you cannot provide so much resources to 1.2 billion people.
आपको पहले एक सर्टेन लेवल तक एंट्री करनी पड़ेगी, तभी आपको वो सपोर्ट मिलेगी।
हम्म।
और इसके लिए मैं भी बोल सकता हूँ कि मैंने भी ऐसा ही सिचुएशन से गया हूँ। मैं पहले हाई जंप, यहाँ मेरे पास मैट नहीं था तो मैं मड पे गिरता था, लैंडिंग करता था, अपने फ्रॉस्टबेरी मड पे करता था। लोग डरते थे कि शायद मेरा स्पाइन टूट जाए।
अच्छा।
पहले कुछ नहीं मिलता है आपको, ऑफ कोर्स उसके बाद आप परफॉर्मेंस कीजिए, मेहनत करते रहिए। मेरे हिसाब से आज जो सोशल मीडिया है, गवर्नमेंट है, इन लोग सब समझते हैं जब आप कुछ अच्छा करते हैं ना, रिकग्निशन जिनको मिलना होता है उनको ज़रूर मिलता है, वो ड्यू मिलता है।
हम्म।
वो प्रोसेस आपको स्टार्ट करनी पड़ेगी पहले, एज एन एथलीट स्टार्ट करनी पड़ेगी। ये आप ऐसा नहीं सोचते कि मैं बेड पे बैठे रहूँ और मैं हाई जंप कर जाऊँगा। ऑफकोर्स आपको निकलना पड़ेगा, ट्रेनिंग जानी पड़ेगी, तभी होगा। और फिर उसके बाद आपको ये सब सारे सिचुएशंस आपको मिलेंगे। आप घर पे ही रहें तो कोई आपको एक दो बार खाना खिलाते रहेगा अगर आप थोड़ा बेड बेड रिडन है।
हम्म। उठोगे। हम्म।
बाद में जो आपको खिला रहा है ना वो भी पक जाएगा, बोलेगा कि पता है कि आप तो खुद कर लो कुछ।
बिल्कुल, बिल्कुल, that.
So this is the first thing that as a individual athlete I would want to say the athletes of Bihar कि पहले आप ट्राई कीजिए इस चीज़ों को, क्योंकि जितना बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए था, मैं बिहार के स्टेडियम्स को देखा है, एथलेटिक्स सिंथेटिक ग्राउंड वगैरह है, बिल्कुल है, बट अब हम डिमांड पहले करते हैं रिजल्ट्स देने के लिए, ये गलत चीज़ है।
हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा। आप, आप जैसे मैं अभी तक, अ, इस, अ, बातचीत के दौरान सुनी, पहले आपने भाई को हरा लिया, फिर आप, अ, कई सारे मेडल भी अपने नाम कर लिए, फिर टोक्यो में भी आपने ब्रॉन्ज लिया है। आगे कुछ है, कहीं कोई गोल्ड अभी भी बचा हुआ है, कहीं कोई मेडल आपके चेकलिस्ट में है, या फिर एक तो आपने डाल दिया यूपीएससी, एक मैं अभी तक समझ गई अब आपको यूपीएससी क्रैक करने के क्या आगे, being a Bihari I think this the most one जो आपको अब करना ही करना है, इसके बाद के चेकलिस्ट में जानना चाहूँगी।
नहीं देखिए, यूपीएससी अगर क्रैक करूँ और मुझे यूपीएससी से basically outcome is to be an IAS officer और whatever the jobs are, अगर स्टेट गवर्नमेंट मुझे ऑटोमेटिकली ये जॉब दे देती है तो शायद maybe I will not sit for the exams. लेकिन ये चीज़ मैं दूसरा श्योर कंफर्म दे सकता हूँ कि मैं 2021 से 2024 जो पेरिस तक है ना, मैं फ्री माइंड से गेम करूँगा, क्योंकि now I have all the medals मेरे पास सारे जो थे चाहिए थे, चाहे एशियन गेम्स हो, वर्ल्ड चैम्पियनशिप हो, पैरालंपिक्स हो, वो सारे फुलफिल हो चुके हैं।
ओके, Okay.
And now I want to go with free mind और मैं सारे गेम को एंजॉय करना चाहता हूँ। I want to perform art. मैं अब हाई जंप ना बाकी लोग जो देख रहे हैं ना उनके लिए परफॉर्म करना चाहता हूँ कि देखे और उसको समझे कि इसमें कैसे फिजिक्स इन्वॉल्व है, कैसे लोग का माइंडसेट होता है कि अपने आप को वन एंड हाफ सेकेंड्स के लिए एयर में रखते हैं और उसमें अपने हर एक बॉडी को कंट्रोल करते हैं। उन लोग को समाज समझाना चाहता हूँ कि ये एक बहुत बेसिक नेसेसिटी है समझने का कि कैसे ये चीज़ हो रहा है, ये आर्ट हो रहा है, and I want to do that.
Sharad, मैं इस बातचीत के दौरान ये ज़रूर कहूँगी, सिर्फ आप खेल में ही नहीं, आर्ट में भी आपकी दिलचस्पी और साइंस में भी दिलचस्पी, और इन सबको ब्लेंड करके आप हाई जंप खेलते हैं।
सी देखिए, एक्चुअली मेरा एक क्यूरियोसिटी है to know about most of the things around me.
हम्म।
हर चीज़ के बारे में जानना चाहता हूँ, चाहे जो भी हो। मैं हमेशा क्वेश्चनिंग करता हूँ अपने आप को कि कुछ भी अच्छा देखा, कब ये हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, पता नहीं कब वो हैंडी आ जाए, काम में आ जाए।
बिल्कुल।
तो इस चीज़ में मुझे लगता है कि मैं काफ़ी थर्स्टी हूँ नॉलेज के लिए भी।
अच्छा, मुजफ्फरपुर जाएंगे तो वहाँ के युवाओं से मुलाकात करेंगे, उनको एनकरेज करने की कोशिश करेंगे, स्पेशली स्पोर्ट्स और आगे के जो आप एजुकेशन को जो इतना वैल्यू देते हैं, एजुकेशन और स्पोर्ट्स दो मुझे लगता है आपके लिए मेन सेक्टर्स है जिसको आप यूथ के बीच में एनकरेज करना चाहेंगे।
और Education and sports are the only survival instinct है। यही दो चीज़ें ज़रूरत है सर्वाइवल के लिए, जहाँ पे मैक्सिमम इतना पॉपुलेशन है तो आपको कुछ अलग करना पड़ेगा, वो भी इस दोनों फील्ड में।
बिल्कुल।
देखिए बहुत सारे फील्ड है, I I have no doubt about it, लेकिन ये जो फील्ड है बहुत ईजी है।
हम्म, हम्म।
Education and sports are very easy work, और अगर लोग इसको एक्चुअली डेडिकेशन और डिसिप्लिन से करें ना, सबको ही अचीव करेंगे इसमें।
बिल्कुल। तो हमारे साथ मुजफ्फरपुर से sharad kumar जुड़े हुए थे, जिन्होंने टोक्यो पैरालंपिक में ब्रॉन्ज जीता हाई जंप में। इनकी जर्नी आसान नहीं थी, अ, मुजफ्फरपुर से स्कूलिंग और फिर बाहर जाके पढ़ना, बाहर के बाद ट्रेनिंग दूसरे देश में जाके करना, बमुश्किल इसको एक नज़रिए से नहीं देखा जा सकता है, लेकिन इसके बाद भी मेडल लाना और देश के नाम और इस तरीके से पॉजिटिव एटीट्यूड, चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में हो, खेल के क्षेत्र में हो, और बहाना नहीं बनाना कि सरकार हमें कुछ नहीं देती है, बल्कि ये कहना कि हमें भी कुछ करने की ज़रूरत है, तब हम सरकार से उम्मीद करेंगे, ये अपने में एक सकारात्मक सोच को दिखाता है। कैमरा पर्सन लेखराज के साथ नेहा, जी मीडिया, दिल्ली।